जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं सुक्रालफेट और ऑक्सीटाकेन सस्पेंशन सिरप के बारे में। इस सिरप का उपयोग क्या होता है, इस सिरप का उपयोग कब किया जाता है, डॉक्टर मरीज को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप मरीज को दिया जाता है। ये सिरप और क्या दिक्कत क्या परेशानी मरीज को क्या तकलीफ रहता है तब डॉक्टर देते हैं। इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। इस सिरप का डोज क्या होता है, इस सिरप का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये सिरप कितनी एज से कितने एज तक पीना चाहिए, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। इस सिरप का उपयोग स्टमक अल्सर तथा गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप मरीज को दिया जाता है। ये समस्या वह समस्या है जब व्यक्ति के स्टमक में और डिओडिनल में, डिओडिनल वह पार्ट है जहां स्टमक खत्म हो जाता है और इंटेस्टाइन शुरू हो जाता है। यहाँ पर एसिड की मात्रा ज़्यादा सिक्रेशन होने के कारण इसकी जो इनर लेयर होता है वो डैमेज हो जाता है। इसके कारण स्टमक में घाव हो जाता है, तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह सिरप पीने के लिए दिया जाता है। जब ये समस्या व्यक्ति को होता है तो व्यक्ति के पेट में बहुत तेज से दर्द होता है, पेट में जलन होना, सीने के नीचे बीच में जलन होना और स्टूल के साथ में ब्लड आने की समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए मरीज को दिया जाता है। गैस्ट्रोइंटेस्टाइन अल्सर को और स्टमक के अल्सर को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप मरीज को दिया जाता है। जब किसी व्यक्ति को गैस्ट्राइटिस से संबंधित कोई समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। जब किसी व्यक्ति के आहनाल में जलन होने लगती है, यानी हम कह सकते हैं गले के नीचे साइड में आपने देखा होगा बहुत तेज से जलन होने लगता है एसिड के कारण या गैस के कारण, तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है, जिसे हम एसिड रिफ्लेक्स डिजीज़ भी कहते हैं। इस सिरप का उपयोग आहनाल में जलन की समस्या और पेट में जलन की समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप मरीज को पीने के लिए दिया जाता है, जिससे अगर मरीज के आहनाल में जलन की समस्या रहती है या फिर पेट में जलन की समस्या रहता है तो वो ठीक हो जाता है। आपने देखा होगा अगर किसी व्यक्ति को गैस की समस्या रहती है, वो प्रॉपर रूप से खाना नहीं खाता है, अगर वो खाना खाता है तो उसे ऐसा लगता है कि गले में भरा भरा सा महसूस होता है गैस के कारण, या गले में वैसे किसी कारण से वोमिटिंग के जैसे जी मचलाने लगता है, तब भी डॉक्टर के द्वारा इस समस्या को ठीक करने के लिए ये सिरप मरीज को दिया जाता है पीने के लिए। जब किसी के पेट में एसिडिटी के कारण सीने के नीचे जलन होना, गले में खाना भरा भरा सा महसूस होना, खट्टे मीठे डकार आना, ऐसे ऐसा लगना गैस के कारण कि वोमिटिंग के जैसा होना, पेट भरा भरा लगना, पेट में दर्द रहना गैस के कारण, तो इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप मरीज को दिया जाता है। ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है।
इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। और जब किसी के पेट में बहुत ज़्यादा एसिडिटी की समस्या रहता है, यानी हम एक प्रकार से कह सकते हैं जब किसी के पेट में एसिडिटी की समस्या रहता है, उसे पेट में जलन होता है, दर्द होता है, बहुत ज़्यादा व्यक्ति परेशान रहता है हमेशा, तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है, जिससे जो उसके पेट में जलन रहता है, दर्द रहता है, गैस की समस्या रहता है, वो सारी प्रॉब्लम ठीक हो जाता है। और इस सिरप का उपयोग जब किसी के आंतों में किसी प्रकार का सूजन के आ जाता है, यानी जब आंत में किसी प्रकार का सूजन की समस्या आ जाता है, तब भी डॉक्टर के द्वारा आंत में सूजन की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए ये सीरप मरीज को दिया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये सिरप पीना कैसे होता है। इस दवा का जो डोज होता है, डॉक्टर मरीज की स्थिति और उसके कंडीशन और उसके दिक्कत परेशानी को देखते हुए इस दवा का डोज निर्धारित करके बताते हैं। लेकिन जो इस दवा का कॉमन डोज होता है, जैसे कि पाँच एम एल दिन में दो से तीन बार गुनगुने पानी के साथ में ये दवा पीने के लिए डॉक्टर के द्वारा मरीज को बताया जाता है। यानी दिन में दो से तीन बार पाँच एम एल ये दवा पीने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस दवा के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बता देते हैं। इस दवा का क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। नोजिया की समस्या हो सकती है, वोमिटिंग की समस्या हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो सकता है, सिर में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या हो सकता है, पेट में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या हो जा हो सकता है। इसके अलावा और भी समस्या हो सकता है। कभी भी आप कोई सिरप, कोई भी दवा आप अपनी मर्ज़ी से उपयोग ना करें। अगर आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से ज़रूर संपर्क करें, फिर कोई दवा लें।